नमस्कार नियूस लाइड में आप सभी दर्सकों का स्वागत है अवित्य की तमाम ताजातरीन खबरों के साथ मैं हरू बगुटा तो खबरों के शुरुआत करते हैं हर बार के तरह हेड्लाइन से गिरीडी मधुपूर रोड में जहलग लिहा के पास ट्रक की चपेट में आने से पांच वर्षिया बच्ची की मौद आक्रोशीत ग्रामिनों ने किया सड़क जाम, मुआवजे के आश्वासन के बाद हटा जाम समाज कल्यांद और संचालित योजनाओं को लेकर उपायुक ने की समिछा बैठक, आपसी समन्वय के साथ सभी पदाधिकारियों को कार्ज करने का दिया आदेश एलाईसी अधिकारियों योग कर्मचारियों ने किया द्वार प्रदर्शन, एलाईसी में सरकारी हिस्चेदारी बेचने की घोषना पर जताया विरोध और जार्खन क्रिकेट संग का अंडर 19 क्रिकेट पुनामें प्रारं लातेहार बनाम साहिबगन की बीच हुआ उर्घाटन मैज और आग खबरे विस्तार से बेंगाबाद प्रखन अंतरकर जलग डीहा पंचायत के नयाडी गाउ में ट्रक की चपेट में आकर एक पांच वर्सिय बच्ची की मौत हो गई इस घटना के विरोध में ग्रामिनों ने मधुपूर बेंगाबाद रोड को जाप कर दिया करम जोरा के पास जाम कर दिया मौके पर विडियो कुमार अभिसेख, थाना प्रभारी प्रशान्त कुमार, मुख्या मोहमर शमीम, मुख्या प्रतिनधी, नुनुराम मुर्मू पंचाय समीती सदसे परमेश्वर मरांडी आदी ने पहुंच कर अग्रामिनों को सरकारी मुआफजा दिलाने कार्शवासन देकर जाम हटाया 흡्री अवकारा देकर हो कुमार्यों सिर्फ़्ट जास हखा हो मुच्छाय दगारा के उना उन्मी कारिकर तो पुम के अशना कार च। इसमें ट्रुक है, इसमें नगदा हुआ है, इसमें नगदा हुआ है, उसी ट्रक ने, और यह जो है आपका वहां पूरे ग्रामिनों के द्वारा रोड जाम किया गया था जिसमें सभी परसासन वीडियो साहिब और वहां स्थानिय मुखिया और हम लोग के द्वारा जाके वहां समझा बुझा के परिजनों को और पुब्लिक के द्वारा चंदा करके परसासन और मुख्या पंचैत समीती सभी के सहयोग से 20,000 रुपिय का उनको नानी सहयोग आसी मिला और तमाम जो सरकारी सुविधा है जैसे चावल है और वीडियो से बोले हैं कि पर्धान मंत्री अवास वगेरा उनको परिवाद को जो मिलेगा समाज कल्यान से समंदित समिछात्मक पैठक हुई इस दोरान उपायुक के दोरा समाज कल्यान दोरा संचालित योजनाओ योवों किये जा रहे कारियों की समिछा की गई बैठक में मुख्य मंत्री कन्यादान योजना की समिछा की गई का मोबायल खराब है बैठक में उपायुक ने कई दिसनी दिशल्थ हाजड़ा में अपर्समाहट्दा जिला समाज कल्यान पदादीकारी जिला जन संपर्ख पदादीकारी सभी बाल विकास पर जिरना पताधिकारी, टीयूर, डिस्टिक्ट सब्रिजिस्टार, जेसल पीएसके, बीपीएम के अलावा कई पताधिकारी उपस्ति थे एलाइसी में सरकारी हिसेदारी बेचने की घोशना के विरोध में भारती जीवन बीमा निगम के अधिकारी वह करमचारी ने द्धार प्रद्रशन किया इस फैसले की विरोध में करमचारी ने चार फरवरी को सांकित थड़ ताल करने का निर्ण है लिया है केंद्री विट्मंत्री के द्वारा बजट भासन में LIC में सरकारी हिसेदारी बेचने की घोशना के विरोध में भारते जीवन बिमा निगम के अधिकारियों वा करमचारियों ने सोमवार को द्वार प्रदर्शन किया इसका नित्रत्व संग के सचिव धरम प्रकास ने किया मौके पर उन्होंने कहा कि देश की आधारबुत संरक्षना के विकास में LIC का महतपून योगदान रहा है ऐसे में LIC का विनिवेज की बात करना देश हित में नहीं है इस फैसले के विरोध में करमचारियों ने 4 फरवरी को सांकेतिक धरताल करने का निर्ने लिया है इस प्रदेशन में संजे शर्मा, मिर्टुनजे सिंग, संत कुमार राय, उमानाद छा, विजे कुमार, विकास कुमार, रंजित सिंग, देपक कुमार सिनह, आदी मुखिरूप से मौजू थी आज भारतिय जीवन विवान निकम की तीन सबसे बड़ी ट्रेड इनियन के दोवारा गेट डिमोस्टेशन रखा गया है और ये गेट डिमोस्टेशन सरकार के उस फैसले के बिरोध में है एक फरवरी को देश का बित मंतनी जब बजट भासन दे रही थी तो उसने बजट भासन में बोली कि LIC को अब सेयर बार्केट में सुचिवद किया जाएगा इसका मतलब ये है कि LIC को अब बेचा जाएगा हम लोग इस फैसले के गेश्ट में गेट डिमोस्टेशन कर रहा है LIC इस देश की सर्वोत्तम बितिय संस्था है जो इस देश के Infrastructure Development में अहम जोगदान 1956 से देते आ रहा है अभी तक LIC ने इस देश की जितनी भी पंचवर्सी जोजना है इस देश में लगू हुई है उसके टोटल बजट का 20 पर 30 सच LIC ने दिया है इतना ही नहीं अभी हाल में जब रेलवे की स्थिती खराब होई थी तो LIC ने बिना सर्थ 1,50,000 करोड का निवेस किया है इस देश की IDBI बैंक जब डूब रही थी तो LIC ने उसमें निवेस करके उस बैंक को बचाया है और इस देश की जनता का पैसा को भी बचाया है LIC में अभी बिमाधारकों की संख्या 32 करोड है आनि LIC में 32 करोड लोगों का पैसा लगा हुआ है इस सरकार का हक नहीं बनता है कि वो 32 करोड लोगों का पैसा को कार्पोरेट के हाथों में पहुँचा दे इसलिए हम लोग इस फैसले के विरोध में आज गेट डिमोस्टेशन कर रहे हैं और कल एक घर्टे का संकेतिक हर्ताल करेंगे और सरकार से आगरह करेंगे सरकार को बोलेंगे कि जो उन्होंने बजट भासन में निर्नाइ लिया है उसे वापस ले अन्यता हम लोग आ निश्चित कालीन हर्ताल पे भी जा सकते हैं जिला पुलिस बलके 14 पुलिस अधिकारियों की सेवा निर्विती पर पुलिस लाइन में एक सम्मान सम्हारों कायोजिन किया गया 31 जनवरी 2020 को गिरडी जिला पुलिस बलके 14 पुलिस पतादी कारियों एवं हवलदारों की सेवा निर्विती पर सोंबार को पुलिस लाइन में एक सम्मान सम्हारों कायोजिन किया गया इस कारिक्रा में S.P. सुरिंद ज्जा, D.S.P. संतोस मिश्रायव, विनोध रवानी ने सभी को फूल माला पहना कर सम्मानित किया सेवा निर्विती पाने वालों में जकरिया सोय, असुख कुमार सिंग, विजय पाठक, भ्यानन्द यादव, मुहमत फिरोज खान, विनोध ठाकूर, अर्जुन कुमार मिश्र, मुहमत शमसाद, रवेंदु कुमार, योगेंदर प्रिसाद मंडल, देवनीस तिर्की, सिंग और कालिका प्रसाद यादव शामिल है, कृष्णा नगर में स्कूली बच्चों से भरे एक मारती वैन की फिसल जाने से दो बच्चे खायल हो गए, दोलों जक्मी बच्चों का इला सलस्पता में चल रहा है, गिरडी पचमा रोड में कृष्णा नगर के पास सोमवा को एक बड़ा हाथ सा टल गया, बताया गया कि 16 स्कूली बच्चों से भरे एक मारती वैन की फिसल जाने से उसमें सवार दो बच्चे खायल हो गए, वैन का चालक 16 बच्चों को वैन में बठा कर अन्य बच्चों को लाने कारमल स्कूल चला गया, इसी दोरान वैन अपने आ हो गया, जालाओं में गारी करा था, डिस्पे कुछ नहीं लगावाता और गारी पलट गया, कहां पर पलता है, कुछना नगर में, कौन से इसकूल में पढ़ते हाथ, कारमल, किसे बच्चे लोग घाल हुए, घाल तो ज्यादा दो में बाटी तो और चोट लगा हुआ है, ये कारमल इसकूल का बच्चा को घाल लाने जाती है, कारमल इसकूल के नजदीक खड़ा किया था, लगता है गलती से बच्चा लोग हैंड ब्रेक को छुड़ा दिया, उसी में ये दूरटना हुई, ड्राइवर का इसमें कोई गलती नहीं है, और सारे बच्चे सुरच्च सारे बच्चे सुरच्चित हैं कारमल इसकूल के परसासन के दारा कारमल इसकूल भी एक्टिव हो गई है, और सारे बच्चे सुरच्चित हैं महला वाकसी लोग का इसकूल है, इसलिए इसकूल से लगा और बच्चे तो भगवान पुल होते हैं, बतारे ड्राइवर भाग ग्राइवर की वैसी कोई गलती नहीं है, लगता है कोई बच्चा से हेंड ब्रेक छुट गया होगा इसी कारण ये दूबट नहीं है। यहां सेक्डो लोगों ने आकर भंडारे का प्रसाद ग्रहन किया। जिसका उद्घाटन जगरनाथ मंडल एवं समाज से भी राजेस राय ने फिता काट कर किया। मौके पर बंगाल के कलाकारों ने एक से बढ़कर एक प्रस्तुती दी। कारिकरम के आयोजन में रवी मंडल, छोटु राय, मनीस मंडल, प्रेम माही, राजिंदो कुमार, आदी ने सरानिय यूगदान किया। मौके पर बंगाल के कलाकारों ने इसलेक पर वी मंडल, प्रेम माल, आदी ने धुकु बाल, आदी ने यूगदान किया। जे जोओन जोओन मांगे माया से लेके जाए मावण खीतार भागर जाए की ऊरे एरे? मरिया के जिया जोगाए की ऊरे? साथ को जूदे के तुमादा से च्रवण जाए हानते वलेů इमेल पछला ना जाए की ऊरे? साथ को जोदे के चुमादा flirting मलिनिया को अरुताई अरिया अरिया जाना है को मरियन के बीचे बला में पोई फोटो ना खीचे खड़े रहना नेरे बीचे बला में कोई फोटो ना खीचे होटो ना खीचे बला में पोटो ना खीचे मोती लदा के दिगंबर पहाड अंतरगा तिये आता है और यहां पर फाइट कलब दुआरा आज जो रंगा-रंग काहिर करमिया रखा गया था मास और सुती भी सरजन के पसाथ वाके काविले तारीफ था बहुत अच्छा लगा और भक्ती गीतों से लोग यहां पर सुरोवर जूमे रहे हैं असुरहटी गाओं के लोगों को मूल भूत सुबधा भी नहीं मिल रही है यहां पानी की घोर समस्या है इतना ही नहीं यहां सडकों की स्थिती दीब बेहत खराब है सडक पानी के लावा इस गाओं में सिक्षा का भी हाल बुरा है गाओं में एक स्कूल है वो भी पिछले तीन मां से बंध है उबर खाबर रास्ता सडक ऐसी की पैदल चलना भी दूभर भरा हो ऐसे ही रास्ते से हम पहुंचते हैं असुर हड़ी गाओं बिहार की सीमा से सटा गिरेडे जुले के तिसरी प्रखन का यह गाओं विकास को मुह चिड़ा रहा है जला मुख्याले से लगभग 90-95 किलोमीटर की दूरी पर बसे इस गाओं के लोग विभन समस्याओं से जूज रहे हैं यहां के लोगों को पानी के लिए नाले पर निर्भर रहना पड़ता है नाले में चुआ खोदने के बाद किसी तरह से पानी निकलता है जिसे डिकची बाल्टी में भर कर लोग ले जाते हैं इसी पानी का उपयोग लोग पीने के लिए करते हैं बड़ी बात या है कि इसी नाले का पानी मवेशी भी पीते हैं ग्रामेन बताते हैं कि गाउं का चापकल खराब रहता है तो काफी दूरी तैक करने के बाद पहाडियों से गुजर कर लोग नाले में पहुंसते हैं और पानी ले जाते हैं बरसात में नाले का जलस्तर बढ़ जाने वगर्मी में नाला सूख जाने से पानी के लिए पांच किलो मेटर की दूरी तैक करनी पड़ती है यह भी बताया कि उनके गाउं में कभी भी कोई नेता नहीं पहुंसते हैं सडक पानी के अलावा इस गाउं में सिक्षा का भी बुरा हाल है गाउं में एक स्कूल है जो पिछले तीन माह से बंद बड़ा हुआ है इस मामले पर भीडियो कहते हैं कि असुरहड़ी की समस्याओं का निदान के लिए जल्द ही सार्थक पहल की जाएगी आचे कि भीडियो में प्रॉक धानी को क्याधक बहुक्ट का उला है तीनमागव को मेधे 2 ल прилож Yog ngob कि एने हरं और जाख को अ कर बाख र के बाख और भाका हम आा एक पूल कर पा का अ यो सुझ खो यो दून लाख जए न डाख न दूनोंगा रहा हो हाउ जघको न चना है हाई मेर गषो कर गपर जब पर रहा है हाई हाई जारकन क्रिकेट असोसेशन द्वारा अंडर लाइंट इन क्रिकेट टूनामेंट काईब ऑझें किया गया टूव्यंट ग्रिड़ी स्टेडियम और ग्रिड़ी कॉलेज में किया जा रहा है। इस टूवनेंट की शुर्वार्ट खेलाडियों से हाथ मिलाकर आइवय अतितियों के द्वारा की गई इस टूबन में कुल पांच जिलेव के टीम हिसा ले रहे हैं लीग मैं 7 फरवरी तक खेला जाएगा उसके बार 9 तारिक से क्वार्टर फानल मैच खेला जाएगा टॉस जीत कर पहले बले बाजी करते वे साहिब कर निनरधारित 50 ओवर में 244 रन बनाए जावाबे पारी खेलते वे लाधिहार के टीम 34 ओवर में ही लश्क को हासिल कर लिए मौके पर किर्केट असूसियेशन के सचीव रमेज स्यादव सहसचीव संतोस्तिवारी माले नेता सा किर्केट राजे सिनहा मीनू सिंग, विक्रम सिनह, बवलू सर्मा, सहिद कई लोग माके पर माजू थे किर्केट के लिए बहुत कुसी की बात है कि गिरिडी जिला स्थरिये मैच जो की चल रही है यहां पर आज साहिब गंज का और लातेहार का मैच गिरिडी कॉलेज में खेला जा रहा है और पलामू का मैच गिरिडी के साथ गिरिडी स्टेडियम में खेला जा रहा है और यह दोनों मैच यहां ग्रेडी स्टेडियम में और ग्रेडी कॉले में दोनों मिला है और यह मैच अभी डेली चलेगी हाट टीम को यहां पर चार मैच खेलना है उसके भी आगे राउंड के लिए भी खेलेगी मैच यह JCA का अंजर 19 प्लेट गुरूप का मैच टूनामेंट हो रहा है जो इसमें यहां पर आपको साब तरीक तक लिग फेज का मैच है उसके वाद 9-10 से 11 आपको सुपर लिग का मैच है तो आज की सम्ट में पसित्ता ही हम फिर मिलेंगे अगले अपक में कुछ और खबर को लेकर तब तक ही देजिए हमारी पूरी टीम को अजासब नमस्कार